दोस्तों, बेनामी संपत्ति के एक मामले में फैसला सुनाते हुए हाईकोर्ट ने कहा कि जिसकी आय से संपत्ति खरीदी जाती है वही उस संपत्ति का मालिक होता है, चाहे वो प्रॉपर्टी उसने किसी के भी नाम पे खरीदी हो। एक व्यक्ति को कानूनन ये अधिकार है कि वह अपनी आय के ज्ञात स्रोतों से अपनी पत्नी के नाम पर अचल संपत्ति खरीद सकता है। इस तरह से खरीदी गई प्रॉपर्टी को बेनामी नहीं कहा जा सकता। दोस्तों, इस मामले में ट्रायल कोर्ट के उस ऑर्डर को निरस्त कर दिया गया जिसके तहत याचिकाकर्ता ने उन दोनों संपत्तियों पर हक जताने का अधिकार छीन लिया गया था जो उसने अपनी पत्नी के नाम पर खरीदी थी। व्यक्ति की मांग थी कि उसे इन दोनों संपत्तियों का मालिकाना हक दिया जाए जो उसने अपनी आय के ज्ञात स्रोतों से खरीदी है। ट्रायल कोर्ट ने benami transaction prohibition act nineteen eighty eight के उस प्रावधान के आधार पर याचिकाकर्ता के इस अधिकार को जब्त कर लिया जिसके तहत संपत्ति रिकवर करने के अधिकार पर प्रतिबंध है। दोस्तों, इस मामले में हाई कोर्ट ने ये कहा कि निचली अदालत ने इस व्यक्ति की याचिका को शुरुआत में ठुकरा कर गलती की। इससे संबंधित कानून में संशोधन हो चुका है। संशोधित कानून में साफ लिखा है कि बेनामी ट्रांजैक्शन किया गया है और ऐसे कौन से लेन देन हैं जो बेनामी नहीं हैं। मौजूदा मामले में प्रॉपर्टी का पत्नी के नाम पर होना इस कानून के तहत दिए गए अपवाद में आता है और एक व्यक्ति का कानूनन इस बात की उस व्यक्ति को इजाज़त है कि वह अपनी आय के ज्ञात स्रोतों से अपनी पत्नी के नाम पर अचल प्रॉपर्टी खरीद सकता है। दोस्तों, इस मामले को हाई कोर्ट ने दोबारा सुना और ट्रायल के लिए भेज दिया। अब आपको बता देती हूँ कि आखिर benami property क्या होती है। दोस्तों, जो सरकार से छिपाने के लिए नौकर, ड्राइवर या किसी दूसरे कर्मचारियों के नाम पर खरीदी गई हो लेकिन बेनिफिट उसका मालिक ले रहा हो, जिस व्यक्ति के नाम पर ये संपत्ति खरीदी जाती है उसको बेनामदार कहा जाता है और संपत्ति बेनामी कहलाती है। बेनामी संपत्ति चल और अचल होने के साथ साथ फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स के तौर पर भी हो सकती है। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दूं कि पत्नी और बच्चों के नाम पर खरीदी गई जो प्रॉपर्टी होती है वो benami property नहीं कहलाती, बल्कि इसका जिक्र इनकम टैक्स रिटर्न में किया जाना ज़रूरी होता है। इसके अलावा आय में घोषित भाई बहन और अन्य रिश्तेदारों के साथ साझेदारी वाली संपत्तियां भी बेनामी नहीं होती हैं। दोस्तों, संसद में बेनामी सौदा निषेध कानून पारित किया गया था। इसके प्रभाव में आने के बाद बेनामी सौदे निषेध कानून उन्नीस सौ अठासी का नाम बदलकर बेनामी संपत्ति लेन देन कानून उन्नीस सौ अठासी कर दिया गया है। बेनामी संपत्ति रखने के दोषी को कम से कम एक साल और अधिक से अधिक सात साल की सज़ा हो सकती है। इसके साथ ही संपत्ति के बाजार मूल्य का पच्चीस परसेंट तक का जुर्माना भी व्यक्ति के ऊपर लगाया जा सकता है। यही नहीं, अगर गलत जानकारी देने का दोषी पाया जाता है व्यक्ति तो कम से कम छः महीने और अधिकतम पाँच साल की सज़ा होने के साथ साथ संपत्ति के मूल्य का टेन परसेंट फ़ाइन भी लगाया जा सकता है। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.